हेलो फ्रेंड्स, जय Shri Krishna, welcome to Priti's kitchen. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ ये मेथी मसाला पूरी की रेसिपी और साथ में इसके साथ खाने जाने वाला गाजर का रायता, जो कि बहुत यूनिक डिश है, वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बड़ी जुड़ी मेथी की रहती है ना, उसको अच्छे से साफ करके लिए, उसके सिर्फ पान पान मैंने लिए हुए, धो लिए पहले और फिर कट कर लिया है। देखो इसकी डंडल नहीं लेनी हम लोग को, सिर्फ मेथी के पत्ते लेने। अभी मेथी ले ली ना, इसको अच्छे से नमक डाल देंगे थोड़ा सा, जिससे इसका पानी जितना भी छूटना रहेगा ना वो सब छूट जाए। और पूरी का आटा के लिए हम रेडी कर रहे हैं। तो मेथी को देखो पहले नमक डाल के इसे छोड़ देना है कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए। देखो हाथों के मदद से पहले मसल के लेना है मेथी को, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी जो भी रहेगा ना वो निकल जाएगा। और अगर मेथी कड़वी लगेगी ना आपको तो फिर इसका पानी भी आप निकाल सकते हो। अभी हम लोग एक स्पेशल मसाला रेडी करेंगे, तो इसके लिए मैंने पेस्ट रेडी करेंगे ये पूरी के लिए। तो मैंने दो मिर्ची लिए हुए, चार पांच लहसुन की टुकड़े ले लिए, एक अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है और एक चम्मच जितना सौंफ लिया हुआ है और एक चम्मच जितना जीरा लिया हुआ है। ये पूरी में सौंफ और जीरे का टेस्ट बहुत मस्त लगता है। थोड़ा सा पानी डाल के बारीक पेस्ट करके लेंगे हम लोग। ये मसाला हम लोग पूरी में करेंगे ना तो पूरी का टेस्ट और बढ़ के आएगा। साथ ही मैं एक गाजर का रायता रेडी कर रही हूँ। इसके लिए मैंने नॉर्मल घर पे जो दही जमाया रहता है वही दही लिया हुआ है और इसको अच्छे से फेंट के लेना है, चमचे की मदद से ऐसे मिक्स करके एक रस करके लेना है। फिर गाजर को मैंने ऐसे कद्दूकस करके लिया था, वो ले ली हूँ। उसके बाद थोड़ा सा उसमें नमक डाल देंगे हम लोग, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डालेंगे। आगे हम लोग मिर्ची का भी इस्तेमाल करने वाले हैं ना, इसीलिए मिर्ची पाउडर मैं कम यूज कर रही हूँ इसमें। और थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर रहता है ना, वो डाल रही हूँ। ये रायता भी आपने एक बार ऐसे बना के खाया ना तो आप बार बार ऐसा रायता बना के खाओगे। गाजर और बूंदी का रायता बना रही हूँ मैं अभी यहाँ पे। सभी पहले सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करके लेंगे। मिक्स हो जाएगी ना, उसके बाद मैंने चार चम्मच जितनी बूंदी ली हुई है वो हम लोग इसमें डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करके लेंगे। इसमें थोड़ा सा मिठास आ जाता है गाजर का, तो इतना मस्त रायता होता है ना ये रेडी। अभी इसको रायते के और थोड़ा टेस्टी बनाने के लिए मैं इसके ऊपर एक तड़का रेडी कर रही हूँ। इसके लिए मैंने तड़के पैन में तेल गरम करके लिया हुआ है और उसमें थोड़े से राई के दाने डाल रही हूँ मैं। राई जैसे चटक जाएगी ना, उसके बाद हम लोग को इसमें थोड़ा सा जीरा डालना है और थोड़ा सा फिर कड़ी पत्ता डालना है, मीठा नीम जिसे बोलते हैं ना वो।
और सभी चीज़ चटक जाए ना, थोड़ी सी हींग डाल दी थी मैंने, और चटक जाए ना, उसके बाद मैंने मिर्ची डाल दी है। और फिर ये तड़का मैंने इस पे लगा दिया मेरे पास हरी और लाल दोनों मिर्ची थी तो मैंने दोनों मिर्ची का इस्तेमाल इसमें किया हुआ है। आप चाहिए तो एक ही मिर्ची भी डाल सकते हो, और तीखा नहीं खाते ना तो मिर्ची अवॉइड भी कर सकते हो। थोड़े से कोतमीर के दाने से ये धनिया के साथ गार्निश कर लेंगे। तैयार है हमारा गाजर बूंदी का रायता, और ये रायता बहुत टेस्टी लगता है। देखो मेथी में से भी एक्स्ट्रा पानी छूट चुका है। और सर्दी के सीज़न में तो मेथी इतनी आती है तो आपको अच्छा अच्छा नाश्ता और सब कुछ खाना बना के खाना चाहिए। इसके साथ मैंने एक वाटी बड़ा एक वाटी जितना गेहूँ का आटा लिया हुआ है और एक चम्मच जितना बेसन डाल दिया है। और तीन चार बड़ी चम्मच मैंने सूजी को बारीक पीस के डाली हुई है। हम लोग को मोटी वाली सूजी नहीं यूज़ करनी है, बारीक वाली लेनी है। तो मेरे पास मोटी वाली थी ना तो मैंने उसको मिक्सचर में चला ली थी। और साथ में हमने जो पेस्ट रेडी किया था ना, जीरा और इसका सौंफ, जीरा और अदरक, मिर्ची, लहसुन का वो पेस्ट डाल देंगे। साथ में थोड़ी सी हींग डाल देंगे, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। और इन सभी का एक टाइट आटा गूंथ के लेना है हम लोग को। आटा पहले ऐसे ही गूंदना है। देखो, अपने को पहले से पानी नहीं डालना है। पहले ये मेथी का पानी जो छूटा रहेगा ना, उसी में हम लोग को आटा लगा लेना है। और थोड़ी सी कोतमीर रह गई थी, वो डाल दी है मैंने। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके लेना है। और फिर जब भी मिक्स हो जाए ना, फिर ड्राई लगे ना, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी करके अच्छा टाइट आटा गूंदना है। आटा टाइट रहेगा तो हमारी पूरियाँ खस्ती बनी रहेगी बाद में भी। और ये पूरियाँ तीन दिन तक खराब नहीं होती है। आप ट्रैवल वगैरह में कहीं जा रहे हो ना तो ये पूरियों को लेके जा सकते हो। थोड़ा सा तेल डाल दिया मैंने, मोइन वगैरह कुछ इसमें डालने की जरूरत नहीं होती है। विदाउट मोइन भी हम लोग ने रवा डाला, इसके वजह से एक क्रिस्पी बनेगी, और बेसन डाला है ना, इसके वजह से वो खस्ता बनी रहेगी बाद में भी। देखो, फिर आटे को अच्छे से गूंद के लिया है। अभी इसका छोटे छोटे हम लोग को पेड़ा करके लेना है। और एक बात, आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, जितने इतनी अच्छी अच्छी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। देखिए, सभी आटे से मैंने ऐसे पेड़े रेडी कर लिए। ऐसे गोल गोल छोटे छोटे जैसी पूरियाँ चाहिए वैसे पेड़े रेडी कर लेने। अभी चकने पे अपने को ले लेना है, पाट पे ले लेना है इसको, आटे को, और फिर बेल के लेना है। आटा अच्छा कड़क रहेगा, इसके वजह से अपने को कुछ भी लगाने की जरूरत है नहीं। अगर आपका आटा इस स्टेज पे अगर चिपक रहा है ना बेलन और पाट पे, तो थोड़ा सा तेल लगा लीजिए हल्का सा। देखिए, मस्त पूरियाँ हो गई है। अभी पूरी गरम तेल हो जाएगा ना, उसके बाद इसमें पूरियाँ डाल तलनी है हम लोग को।
अच्छा सा गरम तेल रहेगा ना, और ये पूरियाँ बाद में भी ऐसे खस्ती की खस्ते ही बनी रहती है। एक बार आप ऐसे पूरियाँ ज़रूर बना के ट्राई करिए। आप चाहिए तो इसको मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में लीजिए या फिर एज ए इवनिंग स्नैक्स में लीजिए या रात के डिनर में ऐसे लीजिए रायते के साथ। सुबह इसको चाय के साथ भी आप ले सकते हो सुबह शाम। और ये इतनी मस्त करारी पूरी बनती है ना, आप एक बार तो ज़रूर ट्राई करिए इन सर्दियों में ये मेथी वाली पूरी। बहुत ही टेस्टी टेस्ट आ जाता है मतलब ये रेसिपी इतनी मस्त बनी है ना, बनते ही ख़त्म हो जाएगी आपके घर पे, देखिए। और कहीं घूमने जा रहे हो तो बेस्ट ऑप्शन है, लेते हुए जाइए, मस्त ट्रैवल में खाने के लिए बहुत मज़ा आता है ये पूरियों का। देखो मस्त फुली फुली पूरियाँ तल लिए, अभी थोड़ी थोड़ी करके दो चार दो चार करके मैंने पूरियाँ सभी की सभी पूरियाँ को तल के ली हुई है। और इतनी मस्त पूरियाँ बनती है ना ये, टिफिन बॉक्स वगैरह में भी आप दे सकते हो, बच्चों का स्कूल वगैरह रहेगा ना तो बच्चे ऐसे मेथी नहीं खाते, बट आप जब ऐसी पूरियाँ बना के दोगे ना तो बेहद आसानी से वो लोग खा लेंगे मेथी। और सर्दियों में तो खाना ही चाहिए। देखो आवाज़ आएगा, कितना खस्ता बना है ना, एकदम फूली फूली पूरियाँ तैयार है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए।